हेलो दोस्तों, jsscpariksha में एक बार फिर से आपका स्वागत है। जैसा कि हम लोगों ने पिछली वीडियो से कंप्यूटर नॉलेज के बारे में पढ़ रहे हैं, ठीक है। हम लोग पहला चैप्टर में कंप्यूटर का परिचय के बारे में पढ़े थे। आज हम लोग दूसरा चैप्टर में डाटा प्रतिनिधित्व और संख्या प्रणाली से संबंधित एमसीक्यू प्रश्नों को सोल्व करेंगे। दोस्तों, हम लोग कंप्यूटर ज्ञान से संबंधित 20 वीडियो पढ़ने वाले हैं। कोशिश यही रहेगा दोस्तों कि jssc cgl में जो 20 प्रश्न हैं इन 20 वीडियो से आपका सोल्व हो जाए, ठीक है। यानी कि 20 वीडियो 20 प्रश्न सोल्व हो जाना चाहिए, ठीक है। तो चलिए आरंभ करते हैं प्रश्न नंबर 1 के साथ। देखिए, प्रश्न नंबर 1 है कि बीट का मतलब क्या है, ठीक है। बीट का मतलब बताना है कि बीट का मतलब क्या है, बाइनरी डिजिट या बाइनरी नंबर या कंप्यूटर का एक भाग या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए, बीट का मतलब होता है बाइनरी डिजिट, ठीक है। क्या होता है? बाइनरी डिजिट होता है। दूसरा प्रश्न, प्रत्येक कंप्यूटर के कीबोर्ड के प्रत्येक कैरेक्टर की ए एस सी एच होती है जिसका पूर्ण रूप है, ठीक है। यहाँ पास फुल फॉर्म बताना है कि क्या हो जाएगा। American stock code for information interchange, B है American standard code for information interchange interchange, C है African standard code for information interchange और डी है adaptable standard code for information interchange, ठीक है। तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा दोस्तों, वो हो जाएगा American standard code for informational interchange, ठीक है। फुल फॉर्म आप याद रखिएगा ए एस सी एच का, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। आगे है इसके बाद की बाइनरी कोडेड डेसिमल में दशमलव अंक 7 का बी सी डी तुल्यांक होगा, ठीक है। बी सी डी तुल्यांक बताना है कि कितना होगा, ठीक है। Zero seven one one one, C है जीरो वन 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 और डी है वन जीरो जीरो वन, ठीक है। तो क्या हो जाएगा? जीरो वन वन वन, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है कि एक्सटेंडेड ई बी सी डी में कुल कितने कैरेक्टर निरूपित किए जाते हैं? कुल कितने कैरेक्टर निरूपित किए जाते हैं? चौंसठ, एट, दो सौ छप्पन या असीमित, ठीक है। तो कितने कैरेक्टर सीमित किए जाते हैं? तो दो सौ छप्पन। कितने? दो सौ छप्पन कैरेक्टर जो होते हैं वो निरूपित किए जाते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है कि सुपर कंप्यूटर के परास बताना है कि होता है, ठीक है। सुपर कंप्यूटर के बारे में पूछा गया है, 16 बिट तक, 32 बिट तक, 64 बिट तक या 128 बिट तक, ठीक है। तो कितना होता है? 64 बिट तक होता है। कितना तक? 64 बिट तक।
कंप्यूटर में डाटा स्टोर करने तथा गणना करने के लिए किस नंबर सिस्टम का प्रयोग होता है? दशमलव का या ऑक्टल का या बाइनरी का या हेक्साडेसिमल का? किसका प्रयोग होता है? तो बाइनरी का। किसका? बाइनरी का प्रयोग होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए, एक बाइट से कितने मूल्य निरूपित किए जा सकते हैं? ठीक है, आठ, सोलह, चौंसठ या दो सौ छप्पन। तो कितने? आठ। कितने निरूपित किए जा सकते हैं? तो आठ निरूपित किए जा सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है इसके बाद कि एक मेगाबाइट लगभग किसके समान होता है? एक मेगाबाइट लगभग किसके समान होता है? एक हज़ार बिट्स के बराबर या एक हज़ार बाइट्स के बराबर या एक मिलियन बाइट्स के बराबर या एक मिलियन बिट्स के बराबर या दो हज़ार बाइट्स के बराबर। तो देखिए, जो एक मेगाबाइट होता है ना, ठीक है, वो होता है एक मिलियन बिट्स के बराबर, एक मिलियन बिट्स के बराबर होता है। बाइट मत कीजिएगा, एक मिलियन बाइट्स मत कीजिएगा, एक मिलियन बिट्स के बराबर होता है एक मेगाबाइट। ठीक है, चलिए आगे है नाइन नंबर का, कंप्यूटर मेमोरी की सबसे छोटी इकाई क्या कहलाती है? कंप्यूटर मेमोरी की सबसे छोटी इकाई बताना है कि क्या कहलाती है। बाइट कहलाती है, बिट कहलाती है, मेगाबाइट कहलाती है, उपयुक्त सभी कहलाती है, इनमें से कोई नहीं। ठीक है, तो देखिए कंप्यूटर मेमोरी की सबसे छोटी इकाई को बिट कहते हैं। क्या बोलते हैं? बिट। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। आगे देखिए, आगे है कि कितनी बाइट मिलाकर एक किलो बाइट बनता है। कितनी बाइट मिलाकर के एक किलो बाइट बनता है? ऑप्शन नंबर ए है छः सौ बारह, ऑप्शन नंबर बी है दस सौ चौबीस, सी है बीस अड़तालीस यानी कि दो हज़ार अड़तालीस, और डी है चालीस छियानवे यानी कि चार हज़ार छियानवे, और ई है आठ हज़ार एक सौ बानवे। ठीक है, तो कितनी बाइट मिला करके एक किलो बाइट बनता है? तो दस सौ चौबीस बाइट मिल करके एक किलो बाइट बनता है। ठीक है, चलिए आगे है कि इनमें से कौन सा यूनिट स्टोरेज मापने के लिए उपयोग में लाया जाता है? स्टोरेज मापने के लिए उपयोग में लाया जाता है L B, M B, T B, G H Z या एस बी। ठीक है, तो कौन सा उपयोग में लाया जाता है? वो लाया जाता है टेराबाइट। क्या? T B. चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है कि बाइनरी नंबर के अंतर्गत जिस संख्या विधि पर काम किया जाता है उसे क्या कहा जाता है? दशमलव, बाइनरी, बाइट, बीट या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए उनको बोला जाता है बाइनरी। ठीक है, क्या बोला जाता है? बाइनरी नंबर बोला जाता है। आगे देखिए, बाइनरी नंबर प्रणाली में निम्नांकित में से कितने अंक होते हैं? एक, दो, तीन, चार या इनमें से कोई नहीं। तो दो अंक होते हैं। कितने? दो अंक होते हैं।
बाइनरी प्रणाली के दो अंक कौन कौन से होता है? बाइनरी प्रणाली के दो अंक जो होता है वो कौन कौन होता है? एक एवं नौ, एक एवं जीरो, सी है एक एवं चार और डी है एक एवं दो और ई है इनमें से कोई नहीं। तो बाइनरी प्रणाली के जो दो नंबर होता है दोस्तों वो होता है एक एवं जीरो। क्या होता है? एक एवं जीरो होता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है इसके बाद की अक्षरों तथा चिन्हों को बाइटों में स्टोर करने की विधि को क्या कहते हैं? Number system, alpha system, byte system, coding system या इनमें से कोई नहीं। तो इसको बोला जाता है कोडिंग सिस्टम। क्या बोला जाता है? कोडिंग सिस्टम इसको बोला जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए, आगे है इसके बाद की आजकल सबसे ज़्यादा प्रयोग में आने वाला कोडिंग सिस्टम कौन सा है? ठीक है, आस्का एंड एब्सिडिक, दूसरा है आस्की, तीसरा है एब्सिडिक, फिर है इनमें से कोई नहीं और फिर है उपयुक्त सभी। ठीक है, तो होता है दोस्तों आस्की एवं एब्सिडिक। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए जो हो जाएगा इसका दोस्तों वो हो जाएगा करेक्ट। ठीक है, चलिए आगे है, आठ लगातार बीटों की सीरीज को क्या कहा जाता है? बीट कहा जाता है, बाइट कहा जाता है, नंबर कहा जाता है, किलो बाइट कहा जाता है या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए आठ लगातार बीटों की सीरीज को बाइट कहा जाता है। क्या बोला जाता है? बाइट बोला जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है इसके बाद की छप्पन किलोबाइट प्रति सेकेंड के मोडेम का प्रयोग कर तीन मेगाबाइट के फाइल के डाउनलोड होने में कितना समय लगेगा? छप्पन किलोबाइट का है, ठीक है, प्रति सेकेंड मोडेम का प्रयोग हो रहा है, तीन मेगाबाइट का फाइल डाउनलोड करना है, तब उस कंडीशन में समय बताना है कि कितना समय लगेगा। पंद्रह मिनट, तीस मिनट, साठ मिनट, नब्बे मिनट या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए उस कंडीशन में दोस्तों आपका साठ मिनट समय लगेगा। कितना मिनट? साठ मिनट समय लगेगा। आगे देखिए, खाली स्थान संख्या के द्विआधारी कोड में विद्युत स्पंदन का न होना दर्शाता है। ठीक है, क्या दर्शाता है? One zero three two five, तो क्या दर्शाता है? जीरो दर्शाता है। आगे है कि जो यहाँ पास बिट दिया गया है, जो आठ बिट्स का समूह है, इसको क्या कहते हैं? निबल कहते हैं, बाइट कहते हैं, बीट कहते हैं, रोबोट कहते हैं, इनमें से कोई नहीं। ठीक है, तो इसको बोलते हैं दोस्तों बाइट। इसको क्या बोलते हैं? तो इसको हम लोग बोलते हैं बाइट। ठीक है, ऑप्शन नंबर जो बी हो जाएगा बाइट, वो हो जाएगा सही। ठीक है, चलिए बाइट इसको बोलते हैं। आगे देखिए, आगे है कि कंप्यूटर में किसी शब्द की लंबाई मापी जाती है। कंप्यूटर में किसी शब्द की जो लंबाई है दोस्तों वो मापी जाती है।
बाइट में, मिलीमीटर में, मीटर में, बिट्स में या इनमें से कोई नहीं। तो किस चीज़ में मापते हैं? बिट्स में मापते हैं। किस चीज़ में मापते हैं? तो हम लोग बिट्स में उसको मापते हैं, ठीक है। चलिए आगे है इसके बाद कि द्विआधारी कोड के अनुसार विद्युतीय स्पंदन का होना संख्या को प्रदर्शित करता है। Zero one two four five. तो जस्ट हम लोग अभी पीछे ही पढ़े थे, ठीक है। यहाँ पास यहाँ स्पंदन हो रहा है लेकिन पीछे स्पंदन वाला क्वेश्चन नहीं था, उसमें नहीं हो रहा था, तब क्या दर्शाता है वो? वन दर्शाता है, ठीक है। अगर स्पंदन नहीं होता तो जीरो। आगे है इसके बाद कि एक डबल जीरो एक जो चार बिट्स की श्रेणी है, क्या इसको बोलते हैं? तो इसको बोलते हैं दोस्तों निबल। क्या बोलते हैं इसको? निबल बोलते हैं। याद रखिएगा, चार बिट्स का समूह का बोलते हैं निबल। चार बिट्स के समूह को क्या बोलते हैं? निबल। चलिए आगे है कि कंप्यूटर में किसी शब्द की लंबाई मापते हैं, ठीक है। तो अभी तुरंत हम लोग पढ़े थे किस चीज़ में, बीट में मापते हैं। आगे देखिए, कंप्यूटर डाटा की सबसे छोटी इकाई क्या होती है? कंप्यूटर डाटा की जो सबसे छोटी इकाई होती है क्या होती है? वो बीट होती है। क्या होती है? बीट होती है। आगे देखिए, आगे है इसके बाद कि लॉजिक गेट क्या है? लॉजिक गेट जो है वो क्या है? एक सॉफ्टवेयर है, एक प्रकार का सर्किट है, या एक विशेष सीडी है, या एक कंप्यूटर गेम है, या इनमें से कोई नहीं। तो जो लॉजिक गेट है दोस्तों, ठीक है, लॉजिक गेट जो है वो एक प्रकार का सर्किट है। क्या है? एक प्रकार का सर्किट है। आगे देखिए, मेगाबाइट में मापते हैं भूकंप की तीव्रता को, जनसंख्या घनत्व को, शक्ति व्यय की क्षमता को, कंप्यूटर की स्मृति क्षमता को, या इनमें से कोई नहीं। तो कंप्यूटर की स्मृति क्षमता को मेगाबाइट में मापते हैं। कंप्यूटर की स्मृति क्षमता को मेगाबाइट में मापते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे इसके बाद 28 नंबर का प्रश्न है कि एक किलोबाइट माने वन के बी किसके तुल्य होता है? One triple zero byte, one zero two four byte, या वन ट्रिपल जीरो बाइट, या वन फाइव जीरो बाइट, या इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो एक के बी किसके तुल्य होता है, यहाँ से प्रश्न आया है। तो दस सौ चौबीस बाइट के बराबर होता है एक के बी। चलिए आगे है कि एक कंप्यूटर की स्मृति सामान्य तौर पर किलोमीटर अथवा मेगाबाइट के रूप में व्यक्त किया जाता है। एक बाइट बना होता है। देखिए, आठ द्विआधारी अंकों से, दो द्विआधारी अंकों से, आठ दशमलव अंकों से, या दो दशमलव अंकों से, या इनमें से कोई नहीं। तो ये जो बनता है दोस्तों वो बनता है आठ द्विआधारी अंकों से। किससे? आठ द्विआधारी अंकों से बनता है।
चलिए प्रश्न नंबर तीस है कि निम्न में से कौन सा सही है। ऑप्शन नंबर ए है कि बाइट बाइनरी नंबर में एक अंक ये होता है। दूसरा है बीट डिजिटल नंबरों की ग्रुपिंग का प्रतिनिधित्व करता है। और सी है कि आठ अंकीय बाइनरी नंबर को बाइट कहते हैं, ठीक है। और डी है कि आठ अंकीय बाइनरी नंबर को बीट कहते हैं। ई है इनमें से कोई नहीं। तो देखिए कौन सा ऑप्शन आपको सही लग रहा है, तो जस्ट पढ़ें कि आठ अंकीय बाइनरी नंबर को बोलते हैं बाइट। क्या बोलते हैं? बाइट। यानी कि ऑप्शन नंबर जो सी है दोस्तों वो क्या है, करेक्ट आंसर है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए, कंप्यूटर की संक्षिप्त संक्षिप्ताक्षर के बी का समानतः क्या अर्थ होता है? की ब्लॉक, केर्नल ब्लॉक, बूट या किलोबाइट या किट बीट या इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो इसका मतलब आपको पता होगा क्या होता है, किलोबाइट। क्या होता है? किलोबाइट होता है। कंप्यूटर पर इंफॉर्मेशन किस रूप में स्टोर किया जाता है? एनालॉग डाटा में, डिजिटल डाटा में, मोडेम डाटा, वाइट डाटा या इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो कंप्यूटर पर इंफॉर्मेशन जो स्टोर किया जाता है वो डिजिटल डाटा में स्टोर किया जाता है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी हो जाएगा दोस्तों वो बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है इसके बाद कि सबसे बड़े से सबसे छोटे के क्रम में निम्नलिखित में से कौन सा लिस्टेड है, मैंने लिखा गया है। T B, M B, G B, K B, फिर है G B, T B, M B, K B, फिर है T B, G B, K B, M B, फिर है T B, G B, M B, K B और फिर है G B, M B, T B, K B. आप मोबाइल चलाते हैं दोस्तों, फटाफट से आपको इसका आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिए, ठीक है। आप ऑप्शन पढ़ते ही समझ गए होंगे कि सबसे छोटा क्या होता है, के बी, फिर क्या होता है एम बी, फिर जी बी, फिर टी बी। यानी कि ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा, जो ऑप्शन नंबर डी में दिया है ना, ये क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे है, निम्न में से कौन सा बाइनरी नंबर का उदाहरण है? निम्न में से कौन सा बाइनरी नंबर का उदाहरण है? Six A H I one double zero one zero one double zero five A B C D two three four five six. तो बाइनरी नंबर का उदाहरण कौन है कि एक जीरो होना चाहिए और एक वन होना चाहिए, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी, बी है दोस्तों ये सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखिए, आगे है कि कितने किलोबाइट से एक मेगाबाइट बनता है? कितने किलोबाइट से एक मेगाबाइट बनता है?
एक सौ अट्ठाईस, दस सौ चौबीस, दो सौ छप्पन, पाँच सौ बारह या चौंसठ। ठीक है, तो कितने से बनता है? दस सौ चौबीस से। ठीक है, दस सौ चौबीस किलोबाइट से एक मेगाबाइट बनता है। आगे देखिए, कंप्यूटर में एक निबल कितने बिट सूचित करते हैं? ठीक है, तो जस्ट हम लोग पीछे ही पढ़े थे अभी कि कितने बिट सूचित करते हैं, तो चार। कितने? चार बिट सूचित करते हैं। आगे देखिए, बाइनरी सिस्टम एक नंबर सिस्टम है जिसका आधार है, जिसका आधार क्या है? टू नंबर। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है कि कितने मेगाबाइट से एक गीगाबाइट बनता है? कितने मेगाबाइट से एक गीगाबाइट बनता है? तो दस सौ चौबीस मेगाबाइट से एक गीगाबाइट बनता है। ठीक है, दस सौ चौबीस मेगाबाइट से एक गीगाबाइट बनता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए, A S C I I का फुल फॉर्म बताना है कि क्या हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए है American special special computer for information interaction, B है American standard computer for information interchange, C है American special code for information interchange, D है American special computer for information interchange और डी ई है American standard code for information interchange. तो बताना है कि A S C double I का फुल फॉर्म क्या हो जाएगा, तो इसका हो जाएगा दोस्तों American standard code for information information interchange, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ई है ये क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, American standard code for information interchange, A S C double I. ठीक है, आगे देखिए, बाइट जीरो और खाली स्थान के बीच किसी भी संख्या को निरूपित कर सकते हैं, किसी भी संख्या को निरूपित कर सकते हैं, तो किसको निरूपित करते हैं, दो सौ छप्पन को। आगे देखिए टू फाइव सिक्स। आगे देखिए, सबसे ज़्यादा प्रयोग में आने वाला कोड कौन सा है जो प्रत्येक कैरेक्टर को विशिष्ट आठ बीट कोड के रूप में निरूपित करता है? ठीक है, तो कौन सा है दोस्तों, वो है E B C D I C, E B C D I C. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए, कंप्यूटर की सूचना डिजिटल होती है जिसका अर्थ है कि यह किस चीज़ से बनी है, डिजिटों से, एनालॉग यूनिटों से, इनपुट से, बाइटों से या आउटपुट से। ठीक है, तो किस चीज़ से बनी है दोस्तों, डिजिटों से बनी है। ठीक है, चलिए आगे देखिए। आगे है कि बाइनरी सिस्टम की शक्ति का प्रयोग करता है, बाइनरी सिस्टम खाली स्थान की शक्ति का प्रयोग करता है, तो किसकी शक्ति का? टू का। आगे देखिए, A S C double I में कितने कैरेक्टर निर्मित किए जा सकते हैं? कितने कैरेक्टर निर्मित किए जा सकते हैं? जस्ट पीछे पढ़े थे टू फाइव सिक्स, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है कि लगभग एक हज़ार मेगाबाइट एक होता है, ठीक है। क्या होता है? एक टेराबाइट, किलोबाइट, पेराबाइट या गीगाबाइट या मेटाबाइट। तो देखिए लगभग करके बताया गया है, तो एक मेगाबाइट लगभग एक गीगाबाइट के बराबर होता है। आगे देखिए, निम्न में से रैम का दूसरा सबसे बड़ा माप कौन सा है? रैम का दूसरा सबसे बड़ा जो माप बताना है कि रैम का दूसरा सबसे बड़ा माप कौन सा है? टेराबाइट, मेगाबाइट या गीगाबाइट, ठीक है, या बाइट या मेगाबाइट। तो कौन सा जो है वो दूसरा सबसे बड़ा है, वो है गीगाबाइट। रैम का क्या है? गीगाबाइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए, बाइनरी नंबर वन ज़ीरो वन की वैल्यू क्या है? ठीक है, इसकी वैल्यू क्या है? Three five six one zero one या एट, ठीक है। तो इसकी वैल्यू बताना है, इसकी वैल्यू क्या है? तो इसकी वैल्यू है दोस्तों फाइव। इसकी वैल्यू क्या है? फाइव है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे इसके बाद कि निम्नलिखित में से स्टोरेज का सबसे छोटा माप कौन सा है? स्टोरेज का सबसे छोटा माप क्या है? टेराबाइट, किलोबाइट, गीगाबाइट, मेगाबाइट या बाइट। तो कौन है? बाइट है स्टोरेज का सबसे छोटा रूप। चलिए आगे देखते हैं इसके बाद कि द्विचर संख्या one zero one double zero one one double zero two का अष्टभुज समतुल्य क्या होगा? इसका अष्टभुज समतुल्य क्या होगा? तो इसका हो जाएगा five one four into eight, ठीक है। इसको लिख सकते हैं हम लोग ऐसे फाइव वन फोर और नीचे ऐसे एट लिख सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। आगे है इसके बाद की कंप्यूटर की स्मृति सामान्य तौर पर किलोबाइट या मेगाबाइट में व्यक्त किया जाता है, एक बाइट बना होता है। पूछा गया है कि एक बाइट जो होता है वो बना होता है होता है आठ द्विआधारी अंकों से। क्या? आठ द्विआधारी अंकों से बना होता है। एक किलोबाइट बराबर होता है, ठीक है, एक किलोबाइट बराबर होता है तो दस सौ चौबीस बाइट्स के बराबर होता है। एक किलोबाइट किसके बराबर होता है? तो दस सौ चौबीस बाइट्स के बराबर होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी हो जाएगा वो हो जाएगा सही। आगे देखिए, कंप्यूटर भाषा में एक मेगाबाइट में कितने बाइट होते हैं? कंप्यूटर भाषा में एक मेगाबाइट में कितने बाइट होते हैं? ठीक है, तो इसमें होते हैं दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे इसके बाद है कि बाइनरी कोड में संख्या सात लिखी जाती है। बाइनरी कोड में संख्या जो सात है इसको कैसे लिखते हैं? इसको लिखते हैं वन वन वन। कैसे लिखते हैं? वन वन वन। फाइव को वन जीरो वन। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए, आठ बीटों के समूह को कहते हैं। आठ बीटों के समूह को कहते हैं। आप बीस बारी पढ़ लिए होंगे कि इसको बाइट कहते हैं। ठीक है, आगे देखिए, बाइनरी चॉइस में कितने विकल्प होते हैं? बाइनरी चॉइस में कितने विकल्प होते हैं? तो उसमें होते हैं दो विकल्प। कितने? दो विकल्प। एक बाइट से कितने मूल्य निरूपित किए जा सकते हैं? कितने निरूपित किए जा सकते हैं? तो चौंसठ, सिक्सटी फोर। आगे देखिए, आगे है कि एक मेगाबाइट लगभग किसके बराबर होता है? एक हज़ार बिट्स के, एक हज़ार बाइट्स के, दस हज़ार बाइट के, एक मिलियन बाइट्स के या एक मिलियन बिट के। एक मेगाबाइट पूछा गया है। एक मेगाबाइट तो एक मिलियन बाइट्स के बराबर होता है। आगे है इसके बाद कि इनमें से कौन सा कंप्यूटर में प्रयुक्त अंक पद्धति है? प्रयुक्त अंक पद्धति है द्विआधारी, हेक्साडेसिमल, ऑक्टल या सभी, तो सभी ठीक है। ठीक है, आगे है बिट क्या है? आगे क्या है कि आगे है बिट क्या है? एक अंक पद्धति है, कंप्यूटर मेमोरी की सबसे छोटी इकाई है या एक इनपुट डिवाइस है, इनमें से कोई नहीं। तो बिट जो है वो कंप्यूटर मेमोरी की सबसे छोटी इकाई है। ठीक है, चलिए आगे है इसके बाद की बाइनरी अंक पद्धति से दाएं दाएं से तीसरे स्थान की संख्या का स्थानीय मान बताना है कि दाएं से तीसरे स्थान की संख्या का स्थानीय मान क्या है। वन टू फोर एट, इसका मान क्या है? फोर है। दाएं से तीसरे स्थान पर क्या मान रहेगा? फोर। बाइनरी संख्या one zero double one into two का दशमलव पद्धति में मान होगा। इसका मान दशमलव पद्धति में कितना होगा? इलेवन होगा। इसका मान कितना होगा? दशमलव पद्धति में इलेवन होगा। एक बाइट बराबर होता है, एक बाइट जो होता है वो पूछा गया है कि बराबर होता है तो छः बीट के बराबर होता है एक बाइट। ठीक है, आगे देखिए, आगे है इसके बाद आ, कि सॉरी दोस्तों, सॉरी सॉरी आठ बीट के बराबर होता है एक बाइट। हम लोग जैसे पीछे ही पढ़ते आ रहे हैं, आठ बीट के बराबर होता है एक बाइट। ठीक है, चलिए आगे देखिए, आगे है कि एक किलोमीटर बराबर होता है, एक किलोमीटर बराबर होता है। ठीक है, सॉरी यहाँ पास प्रश्न मिस्टेक है, एक किलोमीटर नहीं होगा। ठीक है, चलिए इसको आप लोग क्रॉस कर लीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं सिक्सटी फोर में।
हम लोग आगे बढ़ते हैं सिक्सटी फोर में कि कंप्यूटर में शब्द की लंबाई को मापा जाता है। कंप्यूटर में शब्द की लंबाई को कैसे मापते हैं? तो बाइट से मापते हैं। कैसे? बाइट से। कंप्यूटर मेमोरी की क्षमता को मापते हैं। कंप्यूटर मेमोरी की क्षमता को कैसे मापते हैं? ये भी बाइट से मापते हैं। कंप्यूटर डाटा स्टोर और गणनाएं करने के लिए सिस्टम का प्रयोग करते हैं। गणनाएं करने के लिए सिस्टम का प्रयोग करते हैं तो बाइनरी नंबर में। आगे है इसके बाद, तो दोस्तों आगे प्रश्न नहीं है, वीडियो हम लोग यहीं पर रोकते हैं। ये वीडियो आपको jssc cgl के कंप्यूटर वाले प्रश्न में बहुत ही हेल्पफुल रहेगा। साथ ही साथ जो ट्रिपल सी एग्जाम होता है जेएसएससी द्वारा ट्वेल्थ लेवल वाला, उसमें भी बहुत हेल्पफुल रहेगा। यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो कृपया इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।